हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHIUPAY में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं कार्तिक महात्म की सारी कहानियां आपको सुनाऊंगी। कहते हैं कार्तिक महात्म में कहानी सुनने से हमारे सारे पाप धुल जाते हैं और हमें विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। तो आज मैं कार्तिक की सारी कहानी सुनाने जा रही हूँ। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आगे video मिलती रहे। गणेश जी की पहली कहानी सुन लेते हैं। एक गांव में माँ बेटी रहती थी। एक दिन वह अपनी माँ से कहने लगी कि गांव के सब लोग गणेश मेला देखने जा रहे हैं, मैं भी मेला देखने जाऊंगी। माँ ने कहा, वहां बहुत भीड़ होगी, कहीं गिर जाओगी तो चोट लगेगी। लड़की ने माँ की बात नहीं सुनी और मेला देखने चली गई। माँ ने जाने से पहले बेटी को दो लड्डू दिए और एक घंटी में पानी दिया। माँ ने कहा कि एक लड्डू तो गणेश जी को खिला देना और थोड़ा पानी पिला देना, दूसरा लड्डू तुम खा लेना और बचा हुआ पानी भी पी लेना। लड़की मेले में चली गई। मेला खत्म होने पर सभी गांव वाले वापस आ गए, लेकिन लड़की वापस नहीं आई। लड़की मेले में गणेश जी के पास बैठ गई और कहने लगी, एक लड्डू और पानी गणेश जी तुम्हारे लिए है और एक लड्डू और बाकी बचा पानी मेरे लिए। इस तरह कहते कहते सारी रात बीत गई। गणेश जी यह सोच देखकर सोचने लगे कि अगर मैंने यह एक लड्डू और पानी नहीं पिया तो यह अपने घर नहीं जाएगी। यह सोचकर गणेश जी एक लड़के के वेश में आए और उससे एक लड्डू लेकर खा लिया और साथ ही थोड़ा पानी भी पी लिया। फिर वह कहने लगी, कहने लगे कि मांगो, तुम क्या मांगती हो? लड़की मन में सोचने लगी कि क्या मांगूं, अन्न मांगूं या धन मांगूं या अपने लिए अच्छा वर मांगूं या खेत मांगूं या महल मांगूं। वह मन में सोच ही रही थी तो गणेश जी उसके मन की बात को जान गए। वह लड़की से बोले कि तुम अपने घर जाओ और तुमने जो भी मन में सोचा है वह सब तुम्हें मिलेगा। लड़की घर पहुंची तो माँ ने पूछा कि इतनी देर कैसे हो गई। बेटी ने कहा कि आपने जैसा कहा था मैंने वैसा ही किया है और देखते ही देखते जो भी लड़की ने सोचा था वह सब कुछ हो गया। जैसे गणेश जी महाराज ने उस लड़की को दिया वैसे सबके देना, सबको देना कहते सुनते हुंकारा भरते का भला। कार्तिक मास की दूसरी कथा। एक नगर में एक ब्राह्मण ब्राह्मणी रहते थे। वे रोजाना सात कोस दूर गंगा यमुना स्नान करने जाते थे। इतनी दूर आने जाने से ब्राह्मणी थक जाती थी। वह ब्राह्मणी तब ब्राह्मणी कहती थी कि हमारे एक बेटा होता तो कितना अच्छा रहता। बेटे के बहू आती तो हमें घर वापस आ जाने पर खाना बना हुआ मिलता और बहू घर का काम भी कर देती। ब्राह्मणी की बात सुनकर ब्राह्मण ने कहा कि तूने बात तो सही कही है, चल मैं तेरे लिए बहू लाकर ही देता हूँ। ब्राह्मण ने कहा कि एक पोटली में आटा डालकर कुछ मोहरे रख दें और ब्राह्मण के कहे पर ब्राह्मणी ने पोटली बांधकर दे दी। पोटली लेकर ब्राह्मण चला गया। ब्राह्मण अभी कुछ दूर ही गया था, उसे यमुना के किनारे बहुत ही सुंदर लड़कियां दिखाई दी। वे रेत में घर बनाकर खेल रही थी। उनमें से एक लड़की ने कहा कि मैं अपना घर नहीं बिगाड़ूंगी, मुझे तो रहने के लिए ये घर चाहिए। लड़की की बात सुनकर ब्राह्मण मन ही मन सोचने लगा कि बहू बनाने के लिए यही लड़की सही रहेगी। जब वह लड़की जाने लगी तो ब्राह्मण भी उसके पीछे पीछे हो लिया। वहां जाकर ब्राह्मण ने कहा, बेटी अभी कार्तिक मास चल रहा है, इसलिए मैं किसी के घर खाना नहीं खाता हूँ। मैं आटा लेकर आया हूँ, तुम अपनी माँ से कह दो, पूछ लो कि क्या वह मेरे लिए आटा छानकर चार रोटी बना देगी। यदि वह मेरा आटा छानकर रोटी बनाएंगी तो मैं रोटी खाऊंगा। लड़की ने जाकर अपनी माँ से सारी बात कह दी। माँ ने कहा, ठीक है, जाकर बाबा से कह दें कि वह अपना आटा दे दें, मैं रोटी बना दूंगी। जब वह आटा छानने लगी तो आटे में से मोहर निकली, मोहरें निकली, मोहर असरफी निकली। वह सोचने लगी कि जिसके आटे में इतनी मोहरें हैं उसके घर में कितनी होंगी। तब ब्राह्मण खाना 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 खाने बैठा तो लड़की की माँ ने कहा, बाबा आप अपने लड़के की सगाई करने जा रहे हो? तब ब्राह्मण ने कहा कि मेरा बेटा तो काशी में पढ़ने गया हुआ है, लेकिन यदि तुम कहो तो खांड कटोरे से विवाह करके तेरी बेटी को अपने साथ ले जाऊं। लड़की की माँ ने कहा, ठीक है बाबा, और खांड कटोरे से शादी करके ब्राह्मण के साथ भेज दिया। ब्राह्मण ने घर आकर कहा, रामू की माँ, दरवाजा खोलकर देख, मैं तेरे लिए बहू लेकर आया हूँ। ब्राह्मणी बोली, दुनिया ताने मारती थी, अब आप भी मारने लगे। हमारे तो सात जन्म भी कोई बेटा बेटी नहीं है, तो बहू कहाँ से आएगी। ब्राह्मण ने कहा कि तू दरवाजा खोल कर तो देख। तब ब्राह्मणी ने दरवाजा खोला तो सामने बहू को खड़ी देखा। उसने बहू का स्वागत किया और आदर सत्कार से अंदर ले गई। अब ब्राह्मण और ब्राह्मणी दोनों स्नान करने के लिए जाते। बहू घर का सारा काम करके खाना बनाकर रखती, वह उनके कपड़े धोती, रात को पैर भी दबाती। इस समय काफी इस तरह काफी समय बीत गया। ब्राह्मणी ने भी अपनी बहू से कहा कि बहू कभी भी चूल्हे की आग मत बुझने देना और मटके का पानी खत्म मत होने देना। एक दिन चूल्हे की आग बुझ गई, तब बहू भागी भागी अपनी पड़ोसन के पास गई और कहा कि मेरे चूल्हे की आग बुझ गई है, मुझे थोड़ी आग चाहिए, मेरे साथ ससुर सुबह चार बजे से गए हुए हैं और वह थके हारे आएंगे, इसलिए मुझे उनके लिए खाना बनाना है। तब पड़ोसन ने कहा कि तू तो बावली है, तुझे ये दोनों मिलकर पागल बना रहे हैं, इनके कोई बेटा नहीं है। बहू ने कहा, नहीं ऐसा मत बोलो, इनके बेटा तो बनारस काशी में पढ़ने गया हुआ है। तब पड़ोसन ने कहा कि यह तुझे झूठ बोलकर लाए हैं, इनके कोई बेटा नहीं है। अब बहू पड़ोसन की बातों में आ गई और कहने लगी, अब आप ही बताओ मैं क्या करूं। पड़ोसन ने कहा कि करना क्या है, जब तुम्हारे सास ससुर आए तो जली फुकी रोटियां बना कर देना और बिना नमक की दाल बनाकर देना। खीर की कचड़ी दाल में कर देना और दाल की कचड़ी खीर में कर देना। वह पड़ोसन की सारी सीख लेकर घर आ गई। जब उसके साथ ससुर, जब उनके सास ससुर घर आए तो उसने ना तो उनका आदर ही किया, ना ही उनके कपड़े धोए। जब उनके सास ससुर को खाना दिया तो सास बोली, बहू आज ये रोटी जली फूकी क्यों है, दाल आलूनी क्यों है? तब बहू ने पलट कर जवाब दिया कि एक दिन ऐसा खा लोगी तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ेगा। सास ससुर को खरी खोटी सुनाकर वह फिर से पड़ोसन के पास गई और बोला कि अब आगे क्या करना है। पड़ोसन ने कहा, अब तू सातों कोठों की चाबी मांग लेना। अगले दिन जब भी स्नान करने के लिए जाने लगे, बहू अड़कर खड़ी हो गई, मुझे पहले सातों कोठों की चाबी चाहिए। तब ससुर ने कहा, इसे चाबी दे दो, आज भी इसका कल भी इसका। तब सासू ने उसे चाबी दे दी। सास ससुर के जाने के बाद जब बहू ने दरवाजे खोल कर देखा तो किसी में अन्न का भंडार भरा है, किसी में धन का, किसी कोठे में बर्तन का। जब उसने सबसे ऊपर का सातवां कोठा खोल कर देखा तो उसमें शिव जी जी, पार्वती जी, गणेश जी, लक्ष्मी माता, पीपल पथवारी, कार्तिक के कार्तिक के ठाकुर, राई दामोदर, तुलसी का बिड़वा, गंगा यमुना व तैतीस कोटि देवता विराजमान है। बोल सांचे दरबार की जय। वहीं पर एक लड़का चंदन की चौकी पर बैठा माला जप रहा है। यह सब देखकर उसने लड़के से पूछा कि तू कौन है? तब लड़का बोला कि मैं तेरा पति हूँ, अभी दरवाजा बंद कर दे, जब मेरे माता पिता आएंगे तब दरवाजा खोलना। यह सब देखकर बहू बहुत प्रसन्न हुई, बहुत खुश हुई। सोलह श्रृंगार कर सुंदर वस्त्र पहनकर अपने सास ससुर का इंतजार करने लगी। उसने अपने सास ससुर के लिए अच्छे अच्छे पकवान बनाए। जब उसके साथ सास ससुर घर पर आए तो उसने उनका आदर सत्कार बहुत किया, प्रेम पूर्वक उन्हें खाना खिलाया और पैर दबाती पैर पैर दबाने लगी। और दबाते दबाते बहू ने कहा, माँ आप इतनी दूर गंगा जमुना नहाने क्यों जाती हो, थक जाती होंगी, आप घर में ही नहा लिया करो। तब सास ने सुनकर कहा, बेटी गंगा यमुना घर पर तो नहीं बहती हैं। तब उसने कहा, माँ जी बहती हैं, चलो मैं आपको दिखाती हूँ। तब बहू ने सातवां कोठा खोल कर दिखाया तो उसमें शिव जी जी, पार्वती जी, गणेश जी, लक्ष्मी जी, पीपल पथवारी, कार्तिक के ठाकुर, राई दामोदर, तुलसी का बिड़वा, गंगा यमुना बह रही हैं, तैतीस कोटि देवी देवता विराजमान है। वहीं चौकी पर बैठा एक लड़का माला जप रहा है। माँ ने कहा कि तू बेटा तू कौन? लड़का बोला, माँ मेरा मैं तेरा बेटा हूँ। तब ब्राह्मणी ने पूछा कि तू कहाँ से आया है? लड़के ने जवाब दिया कि मुझे कार्तिक के देवता ने भेजा है। बुढ़िया ने कहा, बेटा यह दुनिया कैसे मानेगी कि तू मेरा बेटा है? बुढ़िया ने कुछ विद्वान पंडित से मदद मांगी। पंडितों ने कहा, इस पार बहू बेटा खड़ा हो जाए और उस पार बुढ़िया खड़ी हो जाए। बुढ़िया ने चमड़े की अंगिया पहनी हो और छाती में से दूध की धार निकलकर बेटे की दाढ़ी मूछ भीग जाए, पवन पानी से गठजोड़ा बंधे, तब माने यह बुढ़िया का बेटा है। उसने ऐसा ही किया, चमड़े की अंगिया फट गई, छाती से दूध की धार निकलकर बेटे की दाढ़ी मूछ भीग गई, पवन, पवन पानी से बहू बेटे का गठजोड़ा बंध गया। यह देखकर, यह सब देखकर ब्राह्मण ब्राह्मणी बहुत खुश हुए। उनका खुशी का कोई ठिकाना नहीं था, क्योंकि उन्हें पुत्र जो मिल गया था और सारे देवी देवता उनको दर्शन हो गए थे। हे कार्तिक के ठाकुर, जैसे ब्राह्मण ब्राह्मणी को बहू बेटा दिया, सबको देना। कार्तिक मास की कथा कहने सुनने हुंकारा भरने वाले सब पर कृपा करना। बोल कार्तिक महाराज की जय, बोल तुलसी माता की जय। सुन लेते हैं तीसरी कहानी। एक बुढ़िया माई थी, रोज तुलसा जी की पूजा करती। तुलसा माता से कहती, हे तुलसा माता, सत की दाता, मैं बिरला सींचू तेरा, तू कर निस्तारा मेरा। तुलसा माता अड़वा दे, गड़वा दे, पीताम्बर की धोती दे, मीठा मीठा घास दे, वैकुंठ का बास दे, चटके की चाल दे, पटके की मौत दे, चंदन का काट दे, झालर की झनकार दे, साईं का राज दे, दाल भात का जीवन दे, कृष्ण का कांधा दे। इतनी बात सुनते ही तुलसा माता सूखने लगी। जब श्री कृष्ण जी आए, कहने लगे, तुलसा माता क्यों सूख रही हो? तुलसा माता ने कहा, एक बुढ़िया माई आती है जो इतना कहकर जाती है, मैं सब कुछ तो दे दूंगी, कृष्ण का कांधा कहाँ से दूंगी? तुलसा माता से बोले, तुम चिंता मत करो, मैं दूंगा। कुछ दिनों बाद बुढ़िया माई मर गई। सब कोई उठाने लगे, वह इतनी भारी हो गई कि उठे ही नहीं। सब कोई कहने लगे, ये तो पाप घाट की माला फेरती थी जो इतनी भारी हो गई। भगवान बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करके आए। बोल सांचे दरबार की जय। फिर कहने लगे कि इतनी भीड़ क्यों लगा रखी है? सब कोई कहने लगे कि एक बुढ़िया माई थी, पाप घाट की माला फेरती थी, इसलिए किसी से नहीं उठ रही है। तब कहने लगे, कृष्ण जी मुझे भी अपने मन की निकालने दो। तब कृष्ण जी बुढ़िया माई के पास गए और बुढ़िया माई के कानों में बोला, बुढ़िया माई तू बिरला सींचे मेरा, मैं करूं निस्तारा तेरा। बुढ़िया माई अड़वा ले गड़वा ले, पीताम्बर की धोती ले, मीठा मीठा ग्रास ले, वैकुंठ का वास ले, चटके की चाल ले, पटके की मौत ले, चंदन का काठ ले, झालर की झनकार ले, साईं का राज ले, दाल भात का जीवन ले, कृष्ण का कांधा ले। इतनी बात सुनते ही बुढ़िया माई हल्की हो गई और भगवान कांधे पर लगकर ले गए, उसकी मुक्ति हो गई। जैसे तुलसा माता उसकी मुक्ति करी वैसी सबकी करियो। कहते सुनते हुंकारा भरते का भला। वो सांचे दरबार की जय। अब सुन लेते हैं चौथी कहानी। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा के महल में एक इल्ली और एक घुन रहते थे। एक दिन इल्ली ने घुन से कहा कि चलो हम दोनों कार्तिक स्नान करने चलें।
घुन ने कहा कि इल्ली तुम तो गोरी हो, तुम हो तुम हो नहा लो, मैं तो मोट बाजरा में पड़ा हूँ, मैं तो नहीं नहाऊंगा, मैं तो अभी हरे बाजरे का सीटा खाऊंगा, ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। इसके बाद इल्ली राजा की बेटी के पल्ले पर लगकर कार्तिक स्नान करने चली गई और घुन नहीं नहाया। कुछ दिन बाद कार्तिक खत्म होते ही दोनों मर गए। कार्तिक का स्नान करने से इल्ली राजा के घर पैदा होती है और घुन उसी राजा के यहाँ गधा बनकर जन्म लेता है। राजकुमारी बड़ी हो गई तो उसका विवाह पक्का हो गया। राजा ने धूमधाम से राजकुमारी का विवाह किया। राजकुमारी जब ससुराल जाने लगी तो उसकी पालकी अचानक से रुक गई। राजा और रानी ने कहा कि पालकी क्यों रुक गई? तब राजा ने राजकुमारी से कहा कि पिताजी मुझे यह गधा चाहिए। राजा ने कहा यह मत ले, चाहे जितनी धन दौलत ले जा या जो कुछ मांगे वो ले जा। पर राजकुमारी नहीं मानी, बोली नहीं मुझे तो यही चाहिए। हार कर राजा ने गधा दे दिया। गधे को रथ के साथ बांध दिया गया तो गधा दौड़ने लगा। महल में पहुंचने पर गधे को महल के नीचे बांध दिया गया। तब राजकुमारी नीचे उतरती तो गधा कहता मुझे पानी पिला दे। तब राजकुमारी ने कहा मैंने पहले ही कहा था कार्तिक स्नान कर ले, पर तूने कहाँ सुनी मेरी, मैं तो बाजरा खाऊंगा और ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। राजकुमारी और गधे की बातें उसकी देरानी जेठानी सुन रही थी। वह दोनों अपने देवर के पास गईं। बोली कि तुम जादूगरनी ब्याह कर लाए हो, जानवरों से बात करती है वो। अपनी भाभियों की बात सुनकर राजकुमार बोला मैं यह बात नहीं मानूंगा जब तक मैं अपनी कानों से नहीं सुन लेता, अपनी आंखों से देख नहीं लेता, तभी मानूंगा। अगले दिन वह सीढ़ी पर छिपकर बैठ गया। राजकुमारी आई और गधे ने उससे फिर वही बात कही, जिस पर राजकुमारी ने फिर से वही उत्तर दिया। यह सब देखकर राजकुमार तलवार निकालकर सामने आया और बोला तुम जानवरों से कैसे बात करती हो, बताओ कि तुम कौन हो। उस पर राजकुमारी ने उससे कहा किसी औरत का भेद नहीं खोलना चाहिए, लेकिन वह अड़ रहा अड़ा रहा, नहीं मैं यह सब जानकर ही रहूंगा। राजकुमारी की जिद पर आगे राजकुमारी हार गई और उसने पिछले जन्म की सारी बातें उसे बता दी। वह इल्ली थी और यह गधा घुन था। इससे मैंने कार्तिक नहाने की बात कही, लेकिन इसने मना कर दिया। इसके परिणाम स्वरूप यह इस जन्म में गधा बन गया और मैं राजा की बेटी के पल्ले से लगकर नहाई थी तो राजकुमारी के रूप में पैदा हुई, इसलिए मैं तो इससे पिछले जन्म की बातें कर रही थी। राजकुमारी की सारी बात सुनकर राजकुमार बोला क्या कार्तिक स्नान का इतना पुण्य मिलता है? राजकुमारी ने कहा हाँ बहुत पुण्य मिलता है।
राजकुमारी की सारी बातें सुन राजकुमार ने कहा, यदि कार्तिक स्नान का इतना महत्व है तो हम दोनों कार्तिक स्नान जोड़े से करेंगे और दान पुण्य भी करेंगे ताकि आने वाले समय में हम सुखपूर्वक रह सकें। दोनों ने जब जोड़े से स्नान किया तो उनके पास काफी धन हुआ। इस कहानी के बाद सभी को कहना चाहिए कि हे कार्तिक महाराज, जैसे आपने इल्ली को फल दिया वैसे सभी को देना और जैसे घुन को फल दिया वैसे किसी को ना देना। बोल साचे दरबार की जय, बोल कार्तिक महाराज की जय। अब सुन लेते हैं कार्तिक महाराज की पांचवी कथा। एक सास बहू थी, दोनों कार्तिक नहाया करती थी। सास जो थी बारह कोस जाती, बारह कोस आती और बहू जो थी वो कढ़ैया में पानी डालकर कह देती, मन चंगा तो कठौती में गंगा। गंगा जी वहीं आ जाती और बहू नहा लेती। एक दिन क्या हुआ, सास गई हुई थी गंगा नहाने, उसकी नथ बह गई। सा घर में बहू नहाई थी, उसकी कढ़ैया में आकर गिर गई। सास आई और उदास होकर बैठ गई। बहू ने पूछा, सासू जी आज उदास कैसे बैठी हो? सास ने कहा, बेटा आज मेरी नथ गंगा में गिर गई। उसने निकाल कर दिखाई, बोली तेरे पास कैसे? बोली आप बारह कोस जाती हो, बारह कोस आती हो और मैं कढ़ैया में पानी डालकर कह देती, मन चंगा तो कटौती में गंगा। गंगा जी वहीं आ जाती हैं और उसी में आपकी नथ बह आई। मैंने ले ली, जैसी सास ने आई वैसी किसी को ना आए, जैसी बहू ने आई वैसी सबको आए। कहते सुनते हुंकारा भरते का भला। बोल तुलसा माता की जय, बोल कार्तिक महाराज की जय। इस तरह से अब सभी देवी देवताओं के जय जयकार लगाने हैं आपको और इस तरह से पूरी हुई कहानी। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आगे video मिलती रहे।